हेलो मेंबर्स, आज हमने निफ्टी के ऑप्शंस को ट्रेड किया था। 18,550 की हमने पुट को बाई किया हुआ था। यहाँ पर देखिए कुछ सेटअप्स हैं जो कि हमने वॉल्यूम प्रोफाइल एंड अपने वॉल्यूम्स के थ्रू निकाले थे। हायर टाइम फ्रेम पर भी हमने कुछ एनालिसिस के अंदर की थी। अभी आगे चल करके देखें क्वांटिटीज़ वगैरह कैसे क्या हैं एंड ओवरऑल हमारी एनालिसिस क्या थी। इसके अंदर देखिए एक लेवल हम मार्क करेंगे, एक जोन, एक ये वाला देखिए। कल सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट जो बायर और सेलर्स का था वो इसी प्राइस पर था। हमें जो ट्रेड एग्जीक्यूट करना था वो सेम लेवल, ग्रीन वाले लेवल के नीचे ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, तो प्राइस नीचे की तरफ आया एंड यहाँ पर through the our entry confirmation methods जब हमें यहाँ पर हमारी एंट्रीज मिली तब हमने अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया अपनी फुल एनालिसिस के साथ। अभी चलते हैं सीधे अपनी ट्रेड बुक पर एंड यहाँ पर ओवरऑल आज का ओके ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है eight thousand seven hundred and forty rupees का है। हालांकि ट्रेड में और ऊपर एग्जीक्यूट करना था एंड एग्जीक्यूशन के बाद, एग्जिट के बाद हमें लग रहा था कि प्राइस में हम बहुत जल्दी निकल गए, बट जो एग्जिट की कंफर्मेशन थी वो हमें जल्दी मिली थोड़ा सा। हालांकि वो एक तरह का फेक सिग्नल था। सो यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे की लाइन हमारा बाई एरिया है और अप साइड की लाइन हमारा एग्जिट का पॉइंट है। सो एक ओवरऑल जो हम निफ्टी के चार्ट्स को भी एनालाइज करेंगे तो वहाँ पर आपको समझ में आएगा कि हमने ट्रेड को किस तरह से एनालाइज किया, कैसे फिर हमने वहाँ पर अपनी एंट्री ली। क्योंकि स्पॉट के प्राइस को एनालाइज करना ठीक तरह से उसके अंदर लेवल्स निकालना बहुत मैटर कर जाता है ऑप्शंस में जब हम लोग intraday ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। पोजीशन बुक में चलेंगे, साइड में अपनी मोबाइल की स्क्रीन का स्क्रीनशॉट भी हम लगा देंगे आपको प्रॉफिट्स के। सो कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट तो नहीं, लेकिन हाँ एक ठीक ठाक और एक डिसेंट सा प्रॉफिट हुआ। हालांकि एग्जीक्यूशन के बाद में हमें लगा एग्जिट के बाद में कि हम और भी बड़ा प्रॉफिट इसके अंदर ग्रैब कर सकते थे, बट कोई बात नहीं, एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमें आज के सेशन में हुआ है। सो 200 क्वान्टिटीज़ के साथ हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना, लगभग चार लॉट थे एंड एक ठीक ठाक ट्रेड और एक ठीक ठाक क्लोजिंग हमारे इस वीक की रही। सो अभी बढ़ेंगे सीधे हम लोग अपने चार्ट्स के ऊपर एंड एक एक चीज़ वहाँ पर एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। एंड ऑप्शंस में हमेशा हम बोलते हैं कि एक सही लेवल आ जाने के बाद में, सही लेवल का मतलब एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस होने के बाद में ही आप ऑप्शंस ट्रेडिंग में आना, किसी के प्रभाव में या किसी के इंप्रेशन में आकर के आप बड़ी क्वान्टिटीज़ के साथ में ऑप्शंस में ट्रेड मत करने लगना। थैंक्स एंड बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ।